अब हम Solanaceae Family के फीचर्स के बारे में सीख लेते हैं। सबसे पहले आता है लीव्स। Solanaceae Family में लीव्स ऑल्टरनेट अरेंजमेंट शो करती है। लीव सिंपल हो सकती है या फिर कभी-कभी पिन्नेटली कंपाउंड भी हो सकती है। Solanaceae Family में लीव्स रेटिकुलेट टाइप का वेनेशन शो करती हैं। लीव्स के बाद आता है इन्फ्लोरेसेंस। Solanaceae Family में इन्फ्लोरेसेंस या तो सॉलिटरी होगी या फिर साइमोज, जैसे कि आपको इस पिक्चर में दिखाई दे रहा है। इसके बाद आता है फ्रूट टाइप। Solanaceae Family में फ्रूट टाइप होता है बेरी या फिर कैप्सूल, जैसे कि आपको इस पिक्चर में दिखाई दे रहा है कि फ्रूट टाइप है बेरी। Solanaceae Family में सीड्स एंडोस्पर्मिक होते हैं। अब हम Solanaceae Family के फ्लोरल डायग्राम और फ्लोरल फॉर्मूला के बारे में सीखेंगे। Solanaceae Family में सबसे पहले हम फ्लावर्स के बारे में डिस्कस कर लेते हैं। Solanaceae Family में फ्लावर्स एक्टिनोमॉर्फिक और बाइसेक्सुअल होते हैं। एक्टिनोमॉर्फिक फ्लावर को हम इस सिंबल के थ्रू रिप्रेजेंट करते हैं और फ्लोरल डायग्राम में भी हम एक्टिनोमॉर्फिक टाइप ऑफ फ्लावर को इस सिंबल के थ्रू रिप्रेजेंट करते हैं। क्योंकि यहाँ पर फ्लावर्स बाइसेक्सुअल हैं, इसीलिए हम उसको फ्लोरल फॉर्मूला में इस सिंबल के थ्रू रिप्रेजेंट करते हैं। फ्लावर्स के बाद आता है कैलिक्स। कैलिक्स यानी सेपल्स, यहाँ पर पाँच हैं, आपस में यूनाइटेड हैं यानी गैमोसेपलस कंडीशन शो कर रहे हैं और सेपल्स वेलवेट एस्टिवेशन शो कर रहे हैं। कैलिक्स को फ्लोरल फॉर्मूला में कैसे रिप्रेजेंट करते हैं वो देख लेते हैं। कैलिक्स को हमने रिप्रेजेंट किया कैपिटल के के थ्रू। क्योंकि यहाँ पर कैलिक्स पाँच है नंबर में, इसलिए हमने के के नीचे लिखा फाइव और ये आपस में यूनाइटेड है, इसलिए हमने यूज किया ब्रैकेट। कैलिक्स के बाद आता है करोला। करोला यानी पेटल्स यहाँ पर पाँच हैं, आपस में यूनाइटेड है यानी गैमोपेटलस कंडीशन शो कर रहे हैं और उसमें एस्टिवेशन वेलवेट टाइप की है। कैलिक्स और करोला को फ्लोरल डायग्राम में हम कुछ इस तरीके से रिप्रेजेंट करते हैं। हमने यह भी सीखा था कि कैलिक्स को हम रिप्रेजेंट करते हैं इस शेप के थ्रू और करोला को हम रिप्रेजेंट करते हैं इस शेप के थ्रू। क्योंकि कैलिक्स और करोला दोनों ही पाँच हैं नंबर में, इसलिए हमने इन शेप्स को पाँच बार ड्रॉ किया है। ये आपस में यूनाइटेड हैं यानी गैमोसेपलस और गैमोपेटलस कंडीशन शो कर रहे हैं, जिसको हमने रिप्रेजेंट किया है इन सेमी सर्कल्स के थ्रू। कैलिक्स और करोला दोनों ही वेलवेट टाइप की एस्टिवेशन शो कर रहे हैं, इसीलिए यहाँ पर हमने कोई ओवरलैपिंग शो नहीं की है। कैलिक्स और करोला के बाद आता है एंड्रोशियम। एंड्रोशियम यानी स्टेमेंस।
Solanaceae family में स्टेमेंस पाँच होते हैं, यूनाइटेड होते हैं और एपिपेटलस कंडीशन शो करते हैं। कोरोला और एंड्रोशियम को फ्लोरल फॉर्मूला में हम कैसे रिप्रेजेंट करते हैं वो देख लेते हैं। कोरोला को हम रिप्रेजेंट करते हैं कैपिटल सी के थ्रू। क्योंकि यहाँ पर पेटल्स पाँच हैं, इसीलिए हमने कैपिटल सी के नीचे लिखा फाइव। क्योंकि ये फाइव हैं और आपस में फ्यूज्ड हैं, इसीलिए हमने इसको रिप्रेजेंट किया ब्रैकेट के अंदर। इसके बाद आता है एंड्रोशियम। एंड्रोशियम को हमने रिप्रेजेंट किया कैपिटल ए के थ्रू। क्योंकि स्टेमेंस पाँच हैं, इसीलिए हमने कैपिटल ए के नीचे लिखा पाँच, और क्योंकि वो आपस में यूनाइटेड हैं, इसीलिए हमने इसको रिप्रेजेंट किया ब्रैकेट में। क्योंकि यहाँ पर हमने ये देखा है कि एंड्रोशियम एपिपेटलस कंडीशन शो कर रहे हैं, यानी कि वो कोरोला से अटैच्ड हैं। तो हमने फ्लोरल फॉर्मूला में ये सीखा था कि अगर हमें दो वर्ल्ड्स के बीच में फ्यूजन शो करनी है तो हम आर्क के थ्रू शो करते हैं। यहाँ पर हम एपिपेटलस कंडीशन शो कर रहे हैं आर्क के थ्रू, यानी सी और ए में हम आर्क के थ्रू फ्यूजन शो कर रहे हैं। एंड्रोशियम को फ्लोरल डायग्राम में कैसे रिप्रेजेंट करते हैं वो देख लेते हैं। हमने ये भी सीखा था कि एंड्रोशियम को हम फ्लोरल डायग्राम में इस सिंबल से रिप्रेजेंट करते हैं। यहाँ पर स्टेमेंस पाँच है, इसलिए हमने इस शेप को पाँच बार ड्रॉ किया है। एपिपेटलस कंडीशन शो करने के लिए हमने यहाँ पर लाइन से उसको रिप्रेजेंट किया है। एंड्रोशियम के बाद आता है गाइनोशियम। गाइनोशियम यहाँ पर बाइकार्पेलरी होता है, सिनकार्पस यानी फ्यूज्ड होता है, ओवरी सुपीरियर होती है, बायलॉक्यूलर होती है और गाइनोशियम में बहुत सारे ओव्यूल्स भी प्रेजेंट होते हैं। इसको हम फ्लोरल फॉर्मूला में कैसे रिप्रेजेंट करेंगे वो समझ लेते हैं। गाइनोशियम के लिए हमने लिखा जी, क्योंकि यहाँ पर ओवरी सुपीरियर है इसलिए हमने जी को अंडरलाइन किया है। यहाँ पर ओवरी बाइकार्पेलरी है इसीलिए हमने इसको रिप्रेजेंट किया है टू के थ्रू। यहाँ पर ओवरी सिनकार्पस है इसलिए हमने टू को एनक्लोज किया है ब्रैकेट्स के अंदर। Solanaceae Family में गाइनोशियम को फ्लोरल डायग्राम में हम किस तरीके से रिप्रेजेंट करेंगे वो देख लेते हैं। हम फ्लोरल डायग्राम में गाइनोशियम को कुछ इस तरीके से रिप्रेजेंट करते हैं, क्योंकि Solanaceae Family में ओवरी बाइकार्पेलरी है और बायलॉक्यूलर है, इसका मतलब उसमें टू कंपार्टमेंट्स प्रेजेंट हैं, इसीलिए यहाँ पर हमने ओवरी को बायलॉक्यूलर शो किया है, यानी उसमें टू लॉक्यूल्स हैं।